ओम शांति। तेरह अक्टूबर। बहुत सुंदर बात कल की मुरली से लिंक्ड है। मैं तुम्हें घर की राह दिखाने आया हूँ। घर माना मुक्ति धाम, परम धाम, जहाँ से हम आत्माएं आई थी, वहीं हमें वापस जाना है। वहीं जाने के लिए सब भक्ति करते हैं। बहुत गुह्य बात बाबा सुना रहे हैं। तुम जितना जितना आत्माभिमानी बनते जाओगे, राह आसान होती जाएगी, यानी तुम घर एक सेकंड में पहुंच जाओगे। ये बुद्धि का खेल है सारा। इसलिए बाबा कह रहे हैं पवित्र बनो, क्योंकि वहां जाने से पहले तुम्हें पावन बनना होगा। ये याद की मेहनत है, ये मेहनत तुम्हें करनी है। अब इस सृष्टि पर रावण राज्य हो गया है। रावण राज्य में तुम सभी बच्चे देह भान में आ गए, भूल गए हम आत्मा हैं। ये भूलने के कारण तुम विकर्म करने लगे, विकारों के वश होके बुरे कर्म करने लगे, पाप का खाता बढ़ता गया। सतयुग में ये रावण था नहीं, इसलिए तुम्हारे कर्म अकर्म होते थे। अब तुम्हारे ऊपर विकर्मों का बहुत बोझा है, इसलिए अशांति है, दुख है। सभी कहते हैं हे भगवान हमें शांति दो, इस दुख की दुनिया से छुड़ाकर चैन की दुनिया में ले चलो। तो मैं तुम्हें मुक्ति और जीवन मुक्ति की राह दिखा रहा हूँ, तुम्हारे लिए ऐसी दुनिया रच रहा हूँ। विचार करो, बाबा कहते तुम्हारे लिए ऐसी दुनिया रच रहा हूँ जहाँ खुशियां ही खुशियां होंगी, दुख का नाम निशान नहीं होगा। बस तुम मेरी मत पर चलकर पवित्र बनो और बुद्धि मेरे से लगाओ, ताकि तुम्हारे जो ये विकर्म हुए हैं ये सब नष्ट हो जाएं। तुम्हारा धर्म ही देवी देवता धर्म था, तुम भूल गए अपने को, हिंदू कहलाने लगे। हिंदू तो हिंदुस्तान के कारण नाम पड़ गया, तुम्हारा धर्म हिंदू धर्म नहीं है। तुम देवी देवता थे, पवित्र थे, संपूर्ण निर्विकारी थे, डबल अहिंसक थे। अब तो देखो कोई अपने को देवता कह नहीं सकता। अब तो हिंसा ही हिंसा है, एक मारकाट की हिंसा, दूसरी काम की हिंसा। मैंने तुम्हें डबल अहिंसक बनाया था, इसलिए सतयुग में तुम बहुत सुखी थे, मोहजीत थे।
क्यों मोहजीत बने? इसके लिए मैंने तुम्हें इस समय ज्ञान दिया, तुम आत्मा हो, अजर अमर अविनाशी। ये देह रूपी वस्त्र पहनकर तुम पार्ट बजाते हो। ये संसार एक ड्रामा है। तुम देह छोड़कर दूसरी देह ले लेते हो तो तुम किसी की मृत्यु पर रोते नहीं हो, दुखी नहीं होते हो। तुम्हें पता है ये तो ड्रामा चल रहा है। आत्मा तो अविनाशी है, एक शरीर छोड़ दूसरा ले रही है। यही कंटिन्यू हुआ और सतयुग में 21 जन्म तक तुम कभी रोते नहीं, मोहजीत रहते हो। वहां मृत्यु का नाम निशान नहीं होता, केवल आत्मा एक शरीर छोड़ आराम से दूसरा ले लेती है। तो बाबा हम सभी को बहुत बड़ा ज्ञान दे रहे हैं, हमें निर्मोही बनना है यहीं, और ड्रामा को और आत्मा के ज्ञान को समझते हुए अपनी स्थिति को मोहजीत बनाना है, ताकि किसी की मृत्यु पर हमें शोक न हो, हम रोते न रह जाएं, क्योंकि प्यार हमारा आत्मा से है। बाबा भक्ति की याद दिला रहे हैं। भक्ति में तुमने कितने धक्के खाए, तीर्थों पर गए, पैसे भी सारे बर्बाद किए। बाबा कह रहे भक्ति तो है ही पैसे बर्बाद करने के लिए। मूर्तियां बनाते हैं, देवियों की मूर्ति, गणेश हनुमान की मूर्ति, पूजा करते हैं, फिर उन्हें नदियों में बहा देते हैं। अभी जो बहुत भक्ति करते हैं भक्त, तो मैं उन्हें साक्षात्कार भी करा देता हूँ, दिव्य दृष्टि मेरे पास है, लेकिन सबको नहीं। लेकिन बाबा कह रहे हैं कि साक्षात्कार भी हो जाता है, लेकिन पाप करना नहीं छोड़ते, पावन नहीं बनते, इसलिए उनकी सदगति नहीं होती, वो मुक्ति, जीवन मुक्ति को प्राप्त नहीं होते। बस थोड़ी खुशी हो जाती है कि साक्षात्कार हुआ, हमने गणेश को देख लिया या हनुमान को देख लिया। बाबा कह रहे देवियों की भी बहुत पूजा करते हैं, मिट्टी की भी देवियां बनाते हैं, फिर बहा देते हैं। और कलकत्ता आदि में तो कितनी देवियों की मूर्तियां बनाते हैं, पूजा पाठ की, पैसा खर्च किया, बहा दिया। तो बाबा भक्ति का वर्णन कर रहे, फिर एक शिक्षा दे रहे हैं, भक्ति में संतोषी माता भी है। अब बाबा तुम्हें संतोषी बनाते हैं, यहाँ तुम्हें तृप्त करते हैं, तुम्हें संतुष्ट रहना है। और संतोषी माता, असली संतोषी तो सतयुग में होते हैं, जहाँ अप्राप्त नहीं कोई वस्तु, अथाह खजाने तुम्हारे पास होते हैं, तुम्हें संतुष्ट होकर रहना है। बाबा हमें कह रहे हैं तुम्हें यहाँ पर संपूर्ण रूप से संतुष्ट होकर रहना है और दूसरों को भी संतुष्ट करना है।
एक शिक्षा भी दे रहे हैं, उन दिनों फिल्मों को बायोस्कोप कहते थे, तो ये फिल्म सबसे गंदी चीजें हैं। अच्छे अच्छे लोग जाकर भी वहाँ गंदगी में चले जाते हैं, बिगड़ जाते हैं। हम सब जानते हैं, आज तो क्राइम भी वहीं से सीख रहे हैं, तो सारी गंदगी विकारों की वहीं से सीख रहे हैं। बाबा हम सबको डायरेक्शन देते हैं, तुम्हें फिल्मों में नहीं जाना है, क्योंकि ये गंदगी का मार्ग है, ये नर्क का मार्ग है, इससे ही तो सब पतन हुआ है। तुम्हें तो मैं पावन बनाने आया हूँ, तुम्हें मेरी मत पर चलकर पावन ही बनना है, विकारों से मुंह मोड़ लेना है। मैं तुम्हें बार-बार सिखाता हूँ बच्चे, देह सहित देह के सभी संबंधों को तुम्हें भूलना है, आत्मा अपने को समझना है, तुम्हें आत्मा होना है। जब तक तुम आत्मा नहीं होगे तुम्हारी राहें आसान नहीं होगी। तो हमें बहुत अच्छी तरह आत्माभिमानी होने की प्रैक्टिस करनी है। वरदान है हमें ज्ञान के द्वारा हर बात को फुल स्टॉप लगाना है, यानी माइंड उस पर बहुत न चले, तब हम माया जीत विजयी बन सकेंगे। बाबा बहुत बड़ी बात कह रहे हैं, अंतिम समय एक और प्रकृति की हलचल होगी, दूसरी ओर पांचों विकार फुल फोर्स से होंगे, तीसरी ओर तमो प्रधान आत्माओं के अटैक होंगे, यानी भटकती आत्माओं के अटैक भी होंगे, और बहुत सारे दुख शांति फैलेगी। उस टाइम तुम्हें फुल स्टॉप लगाने की प्रैक्टिस चाहिए, और वो होगी जब अभी अभी निराकारी स्थिति, अभी अभी फरिश्ते स्वरूप की स्थिति, इन दोनों स्थितियों का अभ्यास करते रहोगे। तो अभी इसे देखते हुए न देखने की प्रैक्टिस करेंगे तो माया जीत विजयी बन जाएंगे। अगर स्लोगन है, अगर निर्विघ्न राज प्राप्त करना है तो निर्विघ्न सेवाधारी बनो। तो आज हम पांच स्वरूपों का अभ्यास करेंगे और उसमें छठा भी जोड़ेंगे। मैं आत्मा, आदि में देवता, पूज्य, ब्राह्मण, फरिश्ता, और अब देह छोड़कर जा रही हूँ अपने घर वापिस, फिर वहां से सतयुग में आएंगे। पांच स्वरूपों का अभ्यास। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.